हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हम प्लान लेकर आए हैं वो है हमारा 30 फीट बाय बासठ फीट का प्लान, यानी कि 30 फीट इसका फ्रंट है और बासठ फीट इस प्लान की लंबाई है। अगर हम इस प्लॉट के स्क्वायर फीट में बात करें तो ये हमारा 1860 स्क्वायर फीट का प्लॉट है। गज में बात करेंगे तो ये हमारा 206 गज का प्लॉट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप भी अपने घर का नक्शा हमसे बनवाना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा, कितने कॉलम्स इसमें दिए जाएंगे, कॉलम साइज़ क्या रहेगा, आउटर वॉल और इनर वॉल कितनी दी जाएगी, ये सब मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। बात कर लेते हैं पहले डायमेंशंस की। तो पहले बात करते हैं हमने इस प्लान के अंदर क्या क्या प्रोवाइड किया है। तो इस पूरे प्लान के अंदर आपको मिलती है कार पार्किंग, सेपरेट स्टेयर्स मिलती हैं आपको यहाँ पर, छोटा सा लॉन एरिया मिलेगा, ड्राइंग रूम मिलेगा, living area plus living area आपको यहाँ पर मिलेगा। किचन हमने इसमें प्रोवाइड किया है, डाइनिंग एरिया बिल्कुल सेपरेट दिया है हमने, बेडरूम, तीन बेडरूम प्रोवाइड किए हैं हमने इसके अंदर। अब डायमेंशन की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं car parking से। तो आप देख सकते हैं यहाँ हमने इसकी car parking प्रोवाइड की है। ये हमारा पूरा car parking का एरिया पोर्शन है। सत्रह फीट बाय दस फीट का आपको यहाँ पर car parking मिलेगी। तो यहाँ पर का, आपकी कार और एक बाइक इजीली पार्क हो जाएगी। इसके सामने आपको हमने एक छोटा सा लॉन एरिया प्रोवाइड किया है, तो यहाँ पर आप अपने प्लांट्स रख सकते हैं। चार फीट तीन इंच बाय सत्रह फीट तीन इंच का आपको यहाँ पर लॉन एरिया मिलेगा। यहीं से हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ड्राइंग रूम में आने के लिए। तो ये हमारा ड्राइंग रूम है, बारह फीट बाय ग्यारह फीट का आपको ड्राइंग रूम मिलेगा। तो जो भी गेस्ट होंगे वो यहाँ पर बैठ सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि गेस्ट इस ड्राइंग रूम के साथ आप अटैच टॉयलेट बनाओ तो यहाँ पर जो पोर्शन बनेगा तो चार फीट तीन इंच बाय चार फीट का आप यहाँ पर बाथरूम पोर्शन बना सकते हो। ठीक, इसके बराबर में यहाँ से हमने एंट्री दी है तो ये आपके बिल्कुल सेपरेट स्टेयर्स पोर्शन हमने दिया है। अगर आप अपना फर्स्ट फ्लोर रेंट पर उठाना चाहते हैं तो जो भी किराएदार होंगे वो उसको यूज़ कर सकते हैं। तो तीन फीट चौड़ी स्टेयर्स हमने यहाँ पर प्रोवाइड किए, तो यहाँ से आप अपने फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे। फिर जैसे यहाँ से आपकी एंट्री होती है तो आपको मिलता है पूरा लिविंग एरिया। ये आपका पूरा लिविंग एरिया का पोर्शन है। ग्यारह फीट बाय सोलह फीट का आपको यहाँ पर पूरा लिविंग एरिया मिलेगा। तो यहाँ पर आपका सोफ़ा सेट आ जाएगा। फिर यहाँ पर मिलता है आपको कॉमन टॉयलेट बाथरूम, सात फीट छः इंच बाय चार फीट का आपको यहाँ पर कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। इसका वेंटिलेशन हमने यहाँ पर दे रखा है, दो फीट चौड़ा वेंटिलेशन है, तो जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। ये पोर्शन हमने जो दिया है यहाँ पर हमने वॉश बेसिन रखने के लिए पोर्शन प्रोवाइड किया है। फिर यहाँ से आप देख रहे हैं, यहाँ से आपकी एंट्री होती है तो ये आपका पूरा डाइनिंग एरिया आपको मिलता है। यहाँ पर पूरा डाइनिंग एरिया आप यहाँ देख सकते हो, ये आपका पूरा डाइनिंग एरिया है। बारह फीट छः इंच बाय बारह फीट का आपको यहाँ पर डाइनिंग एरिया मिलेगा। तो यहाँ पर आपकी डाइनिंग टेबल आ जाएगी, इधर आप अपना छोटा सा सोफ़ा भी रख सकते हो। इसके सामने हमने ओ टी एस प्रोवाइड किया ताकि हमारे डाइनिंग एरिया में पूरे घर में रोशनी अच्छी रहे। तो बारह फीट बाय तीन फीट का आपको यहाँ पर ओ टी एस यानी कि ओपन स्पेस मिलेगा। तो यहाँ पर आप अपनी वॉशिंग मशीन भी रख सकते हो, यहाँ पर अपनी रस्सी भी टांग सकते हो अपने कपड़े सुखाने के लिए।
इस ड्राइंग रूम की विंडो हमने यहाँ पर दी है तो चार फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। इसके सामने हमने दिया है किचन। आप देख सकते हो हमारा किचन का पोर्शन है, ग्यारह फीट बाय सात फीट छः इंच का आपको यहाँ पर किचन मिलेगा। इस किचन की विंडो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है तो तीन फीट चौड़ी किचन की विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। तो किचन की जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। अब बा, बात बात करते हैं बेडरूम्स की तो ये हमारा फ़र्स्ट बेडरूम है। आप देख सकते हो डाइनिंग एरिया के जस्ट सामने हमने यहाँ पर फ़र्स्ट बेडरूम बनाया है। बारह फीट बाय बारह फीट का आपको यहाँ पर फ़र्स्ट बेडरूम मिलता है। तो यहाँ पर आपका बेड आ जाएगा, यहाँ आपका वार्डरोब हो जाएगा, यहाँ आपका टीवी हो जाएगा। इस बेडरूम की विंडो हमने एक यहाँ पर दी है और दूसरी विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। तो चार फीट चौड़ी विंडो हमने दोनों जगह प्रोवाइड की है। फिर आप देखोगे कि यहाँ पर हमने एक और कॉमन टॉयलेट बाथरूम प्रोवाइड किया है जो हमारे फैमिली मेंबर्स इसको यूज़ कर सकते हैं। चार फीट छः इंच बाय सात फीट का आपको यहाँ पर कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि सिर्फ यही टॉयलेट कॉमन टॉयलेट बाथरूम रहे तो आप इसको स्टोर एरिया भी बना सकते हो। इसका वेंटिलेशन हमने ओटीएस से कनेक्ट कर रखा है तो इसकी जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर बात करते हैं अपने सेकंड बेडरूम की, तो आप देख सकते हो हमारा सेकंड बेडरूम है। इसका जो डायमेंशन हमने दिया है वो तेरह फीट बाय चौदह फीट का हमने यहाँ पर सेकंड बेडरूम प्रोवाइड किया है। इसी बेडरूम में से हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ओटीएस में आने के लिए, तो हमारा ओपन स्पेस है। आप चाहो तो यहाँ पर इस बेडरूम के साथ अटैच टॉयलेट बाथरूम भी बना सकते हो। तो पाँच फीट बाय चौदह फीट का आपको यहाँ पर ओटीएस मिलता है, पूरा ओपन एरिया मिलता है, तो हमारे बेडरूम्स के अंदर रोशनी भी सही रहेगी। तो इस बेडरूम की विंडो हमने यहाँ पर दी है। इसके सामने आपको मिलता है यहाँ पर मास्टर बेडरूम, तो तेरह फीट नौ इंच बाय चौदह फीट का आपको यहाँ पर मास्टर बेडरूम मिलता है। तो इस मास्टर बेडरूम के साथ आपकी जो विंडो है वो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है, तो यहाँ पर चार फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। तो ये है हमारा तीस फीट बाय बासठ फीट का प्लान। इसकी आउटर वॉल जो हमने रखी है वो नौ इंच की रखी है, इनर वॉल हमारी साढ़े चार इंच की हमने इसमें रखी है। इसमें टोटल कॉलम्स जो हमने दिए हैं वो 22 कॉलम्स प्रोवाइड किए हैं। कॉलम साइज जो हमने रखा है वो 9 इंच बाय 12 इंच का रखा है और इसका एक मंजिल बनाने में जो लगभग खर्चा आएगा वो 25 लाख के आसपास आएगा। तो ये था हमारा आज का प्लान। आशा करता हूँ प्लान पसंद आया होगा। अगर प्लान पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।